Hi everyone, this is Neha, welcome back to the channel. तो कैसे हैं आप लोग? जैसा कि आप सबको पता ही होगा, CBSE ने आज सुबह सुबह धमाका कर दिया। CBSE का सेशन 2021-22 का टर्म वन टर्म टू का फाइनल Syllabus आ चुका है, जिसे लेके आप सबके मन, मन में बहुत सारे डाउट्स और बहुत सारी क्वेरीज चल रही होंगी, लाइक कैसे पढ़ना है, अब क्या स्ट्रैटेजी हम लोगों को अपनानी है, Syllabus क्या सही में रिड्यूस हुआ है, क्या जो टर्म वन में आ रहा है वो टर्म टू में रिपीट होगा क्या। बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के मन में चल रहे हैं, किस topic को हमें कितना वेटेज देना है। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों के दिमाग में चल रही है, जो सबसे ज़्यादा आप लोगों को परेशान कर रही है, वो ये है कि भाई एमसीक्यू पेपर्स किस तरह से आप लोगों को अटैम्प्ट करने हैं। अभी तक आप लोग देते थे एग्जाम में सब्जेक्टिव पेपर्स, सब्जेक्टिव में तुम लोग कुछ भी लिखाते थे, कर लेते थे आराम से अंदर का। अब एमसीक्यू किस तरह से अटैम्प्ट करें, तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के माइंड में चल रही है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग क्लास ट्वेल्थ का economics का Syllabus डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि एमसीक्यू के लिए हमें किस तरह से प्रिपेयर करना है, एमसीक्यू में बेस्ट स्कोर करने के लिए हमें क्या स्ट्रेटजीज अपनानी है, किस तरह से हमारे कोर्स को हमें तैयार करना है कि हम लोग एमसीक्यू में हमारा बेस्ट दे सके। सो, पहले Syllabus हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ का, उसके बाद में हम लोग एमसीक्यूज के बारे में कि एमसीक्यूज की पढ़ाई किस तरह से करें वो डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना, this video is going to be very important for you all. So let's start. देखिए, economics के अंदर हमारे पास में दो बुक्स हैं। फर्स्ट है माइक्रो, फर्स्ट है मैक्रो economics, सेकंड है इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। देखिए, अब यहाँ पर CBSE टर्म वन के अंदर तीन चीजें दे रहा है, money and banking, government budget and the economy और बैलेंस ऑफ पेमेंट्स। ठीक है, अब यहाँ पर ये एक प्रॉब्लम ये हो गई कि अभी तक आप लोगों के स्कूल्स में आ रहे होंगे स्टार्टिंग के चैप्टर्स, जैसे, जैसे कि नेशनल इनकम, आप सब लोगों ने नेशनल इनकम पढ़ लिया होगा, national income and related aggregates. अब वो टर्म वन में CBSE नहीं दे रहा, क्योंकि CBSE वो किस में देगा, टर्म टू में। CBSE भर भर के नेशनल इनकम के न्यूमेरिकल्स हम लोगों को देना चाहता है। तो हम लोगों के पास में क्या आ रहा है, money and banking, government budget and the economy, balance of payments. तो देखिए, सिक्स मार्क्स का हमारा मनी एंड बैंकिंग है, सिक्स मार्क्स का हमारा गवर्नमेंट बजट है और सिक्स मार्क्स का हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है। कुल मिला के हो गया ये एटीन मार्क्स का हमारा मैक्रो economics. अब देखिए, इसके अंदर क्वेश्चंस किस तरह से आ सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास में बहुत सारे एमसीक्यूज बनते हैं, आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए, प्लस यहाँ पर क्वेश्चंस करंट अफेयर्स से रिलेटेड भी आ सकते हैं, क्योंकि ये टॉपिक्स ही कुछ ऐसे हैं, government budget, balance of payments. तो यहाँ पर करंट अफेयर्स भी आपको प्रिपेयर करने पड़ेंगे एमसीक्यू में बेस्ट स्कोर करने के लिए। साथ ही साथ बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के साथ में हमारा एक topic और आ रहा है, that is foreign exchange rate. तो तीन चीजें नहीं है, ये चार चीजें हो गई हमारे पास में, money and banking, government budget, balance of payments, foreign exchange rate. तो कुल मिला के इनका वेटेज हो गया हमारा 18 मार्क्स, जिसके अंदर आपको एमसीक्यू किस तरह से प्रिपेयर करने, करंट अफेयर्स प्रिपेयर करने हैं, साथ ही साथ कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, थ्योरेटिकल चीजें भी आपको याद रखनी है। दूसरे बुक पर आते हैं इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। देखिए इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हमारे शुरुआत वाले चैप्टर्स ही आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Development experience 1947 to 1990 and economic reform since 1991। देखिए इसके अंदर एक टॉपिक है Indian economy on the eve of independence, कि इंडियन इकोनॉमी कैसी थी इंडिपेंडेंस से पहले। फाइन, शुरुआत वाला चैप्टर है, हो जाएगा। सेकंड है इंडियन इकोनॉमी 1950 से 1990, ठीक है, कि इंडियन इकोनॉमी के अंदर क्या-क्या चेंजेस आए 1950 से 1990, वो हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। थर्ड है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। क्या है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन? देखिए लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन क्या है न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज के अंदर। अब यहीं पर एक एमसीक्यू क्वेश्चन बन जाता है कि न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज कब आई थी, ठीक है, तो comment section में मुझे बताना न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज कब इंट्रोड्यूस करी गई थी। दूसरी चीज पर आते हैं हम लोग, current challenges facing Indian economy. Indian economy current में कौन-कौन से चैलेंजेस फेस कर रही है? तो फर्स्ट है poverty, then human capital formation, rural development. तो डेवलपमेंट एक्सपीरियंस का हमारा वेटेज हो गया 12 marks, current challenges facing Indian economy का वेटेज हो गया 10 मार्क्स। कुल मिला के इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमारी आ रही है 22 मार्क्स की, मतलब मैक्रो से ज्यादा वेटेज किसका है, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। तो इस तरह से 40 मार्क्स का हमारा economics का एग्जाम, economics का एमसीक्यू पेपर टर्म 1 का आपका तैयार होगा, जो आपको 90 मिनट्स मतलब 1.5 घंटे में पूरा करना है, ठीक है। पेपर एंटायरली कैसा होगा आपका, एमसीक्यू होगा। एमसीक्यूज आपके कैसे भी आ सकते हैं, हो सकता है 1 मार्क के एमसीक्यूज हो, हो सकता है 2 मार्क्स के एमसीक्यूज भी आ जाए, और पैटर्न आ सकता है कुछ 1 मार्क के आ जाए, कुछ 2 मार्क्स के आ जाए, डिपेंड करता है। अब बच्चे 10 मार्क्स 40 मार्क्स के पेपर के अलावा देखिए अभी तक आप लोगों का जब 100 मार्क्स का economics था तब किस तरह से था, एक ही जब पेपर होता था कि 80 मार्क्स का आपका पेपर आता था, 20 मार्क्स का आपका प्रोजेक्ट वर्क होता था। वही 20 मार्क्स प्रोजेक्ट वर्क के 2 टर्म्स में डिवाइड हो गए हैं। टर्म 1 के अंदर 10 मार्क्स, टर्म 2 के अंदर 10 मार्क्स। तो देखिए टर्म 1 के अंदर आपको जो प्रोजेक्ट बनाना है, प्रोजेक्ट आपको एक ही बनाना है फॉर द एंटायर ईयर। बस ये है वो प्रोजेक्ट जो 10 मार्क्स का, अ, अपना बन रहा है टर्म 1 के लिए, वो आपके स्कूल के टीचर्स ही चेक करेंगे, स्कूल के टीचर्स ही आपका वाइवा लेंगे और उसमें आपको 10 में से नंबर मिल जाएंगे। इसमें आपके कुछ इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स भी हो सकते हैं। तो इस तरह से हमारा टर्म वन प्रिपेयर होगा 50 मार्क्स के लिए। तो देखिए इस Syllabus को अब हम लोग एक बार थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि एमसीक्यू के लिए हमें किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो देखिए मैक्रो economics के अंदर हमारी जो फर्स्ट यूनिट है मनी एंड बैंकिंग, उसके अंदर आ रहा है मनी के अंदर meaning and supply of money. देखिए मीनिंग को अभी तक हम लोग इग्नोर कर देते थे जब हमारा सब्जेक्टिव पेपर आता था, हम लोग सोचते थे कि ठीक है मीनिंग ऑफ मनी में क्या आएगा, छोड़ो इसको, बट क्योंकि ये यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ पर एमसीक्यू अच्छा खासा इसका बन सकता है। तो मीनिंग ऑफ मनी हमें प्रिपेयर करना है। फिर सप्लाई ऑफ मनी की बात आती है कि currency held by public and net demand deposits held by commercial bank, ये आपको प्रिपेयर करना है। उसके बाद में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा money creation by commercial banking system. देखिए यहाँ पर सिर्फ money creation by commercial banks आ रहा है, यहाँ पर कमर्शियल बैंक के फंक्शंस आपको तैयार नहीं करने, वो हमारे Syllabus से हट चुके हैं। फिर एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है central bank and its functions, कि सेंट्रल बैंक क्या-क्या फंक्शंस परफॉर्म करता है, कि भाई बैंक ऑफ इशू है, गवर्नमेंट का बैंक है, ये सारी चीजें, ये सारे फंक्शंस आपको प्रिपेयर करने हैं। तो इतना सा हम लोगों को मनी एंड बैंकिंग के अंदर देखना है। मनी क्रिएशन इंपॉर्टेंट हो गया, सेंट्रल बैंक के फंक्शंस इंपॉर्टेंट हो गए, साथ में करंट अफेयर्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोगों को डिस्कस करने हैं। इसके बाद में हम लोग आ जाते हैं government budget and the economy. तो देखिए गवर्नमेंट बजट के अंदर उसका मीनिंग हो गया, ऑब्जेक्टिव्स हो गए, कंपोनेंट्स हो गए, ये सब कुछ आपकी बुक में गिवन है। उसके बाद में रिसीट्स की बात होती है कि गवर्नमेंट की रिसीट्स कैसी होती है, रेवेन्यू रिसीट्स होती है, कैपिटल रिसीट्स होती हैं। एक्सपेंडिचर भी दो तरह का होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये सब कुछ एज इट इज आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ कुछ नहीं कटा है। Measures of government deficit, government deficit से बहुत तरह के होते हैं, revenue deficit, fiscal deficit, primary deficit, ये तीनों चीजें हमें डिस्कस करनी है। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं कटा है, ये आपको एज इट इज प्रिपेयर करना है। थर्ड है हमारा balance of payments. Balance of payments का अगेन मीनिंग आ रहा है और उसके कंपोनेंट्स आ रहे हैं कि बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं। फॉरेन एक्सचेंज रेट के अंदर meaning of fixed and flexible rate and managed floating. Managed floating से बहुत सारे इंपॉर्टेंट आपके एमसीक्यूज बन सकते हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया प्रिपेयर करने के लिए। साथ ही साथ ये जो हमारा गवर्नमेंट डेफिसिट था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डेफिसिट से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं। तो ये हमारा मैक्रो economics का Syllabus है, जिससे रिलेटेड बेसिकली आपको करंट अफेयर्स भी प्रिपेयर करने हैं और साथ ही साथ बुक का पूरा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, ताकि आप एमसीक्यूज किसी भी तरह के बने, आप लोग कंफ्यूज ना हो, अच्छे से एमसीक्यूज को अटेम्प्ट कर सको। तो अब चलते हैं हम लोग इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ। देखिए इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर हमारे शुरुआत वाले चैप्टर आ रहे हैं development experience and economic reform since 1991। इसके अंदर आ रहा है हमारा state of Indian economy on the eve of independence, कि भाई इंडियन, इंडियन इकोनॉमी इंडिपेंडेंस से पहले कैसी थी, कि हमारी इकोनॉमी बैकवर्ड थी, स्टैग्नेंट थी, एग्रीकल्चर हमारा एंटायरली रेनफॉल पे डिपेंडेंट था, एग्रीकल्चर सेक्टर इतनी अच्छी खासी प्रोग्रेस कर नहीं रहा था, फॉरेन कंट्रीज के साथ में हमारे अच्छे खासे रिलेशंस नहीं थे। तो ये सब चीज़ें हम लोग इंडियन इकोनॉमी कैसी थी इंडिपेंडेंस से पहले वो सब इधर पढ़ेंगे।
Indian economic system and common goals of five year plans. देखिए फाइव ईयर प्लान्स बहुत ही करंट वाला टॉपिक है, यहाँ पर आपके जनरल नॉलेज वाले क्वेश्चंस भी आएंगे और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, इसको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। सेकंड है main features, problems and policies of agriculture. Agriculture से रिलेटेड हम लोग फीचर्स डिस्कस करेंगे, पॉलिसीज ऑफ एग्रीकल्चर डिस्कस करेंगे कि सरकार एग्रीकल्चर सेक्टर को इंप्रूव करने के लिए क्या-क्या पॉलिसीज लेकर आती है। तो इससे रिलेटेड भी हम लोग करंट अफेयर्स प्रिपेयर करेंगे कि भाई सरकार क्या-क्या पॉलिसीज ला रही, ला रही है। एमएसपी से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर आ सकते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो कि एक करंट टॉपिक है। तो इस तरह की चीज़ें हमें यहाँ पर प्रिपेयर करनी है। अगेन यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आती है आईपीआर, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1956, जो सब्जेक्टिव में भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था और ऑब्जेक्टिव में भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। एसएसआई स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है, ये सब चीज़ें हम लोग, अ, इस यूनिट के अंदर, यूनिट सिक्स के अंदर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आती है हमारी current challenges facing Indian economy की पोवर्टी के बारे में। एब्सोल्यूट पोवर्टी क्या है, रिलेटिव पोवर्टी क्या है, सरकार गवर्नमेंट क्या क्या प्रोग्राम्स लेते लेकर आती है पोवर्टी दूर करने के लिए, गरीबी को हटाने के लिए सरकार क्या कर रही है, सरकार कौन कौन सी पॉलिसीज और प्रोग्राम्स लेकर आ रही है, ये एक करंट का मुद्दा है। यहाँ से आप लोग करंट अफेयर्स प्रिपेयर करेंगे। सेकंड है हमारा ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, नॉर्मल सा टॉपिक है, हाउ पीपल बिकम रिसोर्सेज, लोग ह्यूमन रिसोर्स क्यों, लोगों को रिसोर्स क्यों कहते हैं, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन का क्या रोल है कंट्री के डेवलपमेंट के अंदर। नेक्स्ट है रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड की issues, credit and marketing. Credit and marketing मतलब फार्मर्स को किस तरह से क्रेडिट प्रोवाइड करा जाए, उनके लिए क्या उनको बेनिफिट्स मिले, कैसे उन लोगों को लोन्स वगैरह इजीली अवेलेबल कराया जाए, कैसे उनके प्रोडक्ट की मार्केटिंग हो, कोऑपरेटिव्स का क्या रोल है, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर क्या क्या डाइवर्सिफिकेशंस होते आ रहे हैं, ये सब कुछ आपके पेपर में आएगा। तो पेपर आपका कुछ इस तरह से आप लोगों को तैयार करना है कि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो, प्लस एमसीक्यूज के लिए देखिए आपको economics में तो करंट अफेयर्स पढ़ने ही पड़ेंगे। अब हम लोग ये देख लेते हैं कि आप लोग एमसीक्यू के लिए किस तरह से प्रिपेयर करोगे, क्या स्ट्रेटेजी अपनाओगे कि एमसीक्यू में आप अपना बेस्ट दे पाओ, क्योंकि मेन तो वही है अभी यहाँ पर, यहाँ पर आपका सब्जेक्टिव एग्जाम नहीं होने वाला है ना कि आप कुछ भी हेडिंग लिख दी, अंदर का कुछ भी लिख कर आ गए। तो एमसीक्यूज के लिए किस तरह से प्रिपेयर करना है, क्योंकि सही है तो एक नंबर मिलेगा, सही है तो एक नंबर गया। तो देखते हैं एमसीक्यूज के लिए क्या क्या स्ट्रेटेजीज हमें अपनानी है। अब देखो हम लोग ये देख लेते हैं कि एमसीक्यूज के लिए हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करें, एमसीक्यू में बेस्ट स्कोर करने के लिए हम लोग क्या-क्या स्ट्रेटेजीज अपनाएं। तो ध्यान से देखो, फर्स्ट है don't follow the sequence. Usually हम लोगों की हैबिट क्या होती है कि हम लोग क्वेश्चन वन से शुरू करते हैं कि भाई फर्स्ट से ही शुरू करेंगे और फिर sequence wise sequence wise sequence wise चल, चलते जाएंगे। या फिर कुछ लोगों में हैबिट होती है कि लास्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि भाई क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, क्वेश्चन नंबर 99, क्वेश्चन नंबर 98।
ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना, डोंट फॉलो द सीक्वेंस। मान लो फर्स्ट क्वेश्चन से अटेम्प्ट करो, क्वेश्चन 1 करा, क्वेश्चन 2 करा, क्वेश्चन 3 करा, क्वेश्चन 4 करा, क्वेश्चन 5 पर अटक गए, ठीक है। अब क्वेश्चन 5 पर अटक गए, आप लोगों की हैबिट होती है कि आप क्वेश्चन 6 पर स्विच नहीं करोगे, आप उसी को लेके बैठे रहोगे, उसी में आपके 10 मिनट चले जाएंगे और पेपर में हमें सिर्फ कितने मिल रहे हैं, 90 मिनट्स। हो गया वही टाइम खराब। और एग्जामिनर की ट्रिक होती है कि वो बीच बीच में टफ क्वेश्चंस डालते हैं, बीच बीच में वो ट्रिकी क्वेश्चंस ऐड करते हैं कि भाई 3-4 क्वेश्चंस फ्लो से आपके इजी इजी निकल रहे हैं, मॉडरेट निकल रहे हैं, एकदम से एक ट्रिकी और टफ क्वेश्चन आ गया, वहीं पर तो अटकोगे आप लोग, वहीं पर तो आपका टाइम वेस्ट होगा। हमें ऐसा नहीं करना, हमें वो सीक्वेंस फॉलो नहीं करनी 1 2 3 4 या फिर 100 99 98। हमें क्वेश्चन किस तरह से प्रिपेयर करना है, हमें क्वेश्चन पेपर, हमें एमसीक्यू किस तरह से प्रिपेयर करने हैं, किस तरह से सॉल्व करने हैं, हमें अपने एमसीक्यू को सॉल्व करने के लिए 3 स्टेजेस तैयार करनी है, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3। भाई पहले आप सारे के सारे क्वेश्चंस देख लो। सबसे पहले वो क्वेश्चंस करो भाई जिनको आप एक बार देखते ही टिक कर सकते हो कि आप श्योर हो इसका आंसर तो यही होना है, ठीक है। जहां पर आप 100% श्योर हो वो क्वेश्चन आप लोगों ने देख रखा है कि भाई इसका आंसर तो यही आएगा, पहले उन क्वेश्चंस को टिक कर दो, फाइन। अब क्वेश्चंस आपके पास में और बचते हैं, अब आप उन क्वेश्चंस की तरफ जाओ जिन पर आपको लगता है कि भाई ये क्वेश्चंस भी मैं कर सकता हूं, मैं कर सकती हूं, अगर मैं एक बार थोड़ा सा मेरा टाइम दे दूं तो, ठीक है। अगर थोड़ी सी मेहनत करके, थोड़ी सी कैलकुलेशन करके या थोड़ा सा दिमाग लगा के आपसे उनके आंसर्स निकल सकते हैं, उसके बाद आप उन क्वेश्चंस पर आओ। फिर एट दी एंड जब आपके पास में टाइम बचेगा तो वो क्वेश्चंस बचे हैं कि भाई जो आपको आते ही नहीं है बट यू हैव टाइम, तो वो टाइम आप उन क्वेश्चंस पर स्पेंड कर सकते हो जो आपको लग रहा है आपको आते ही नहीं है, उन क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर सकते हो कि ठीक है भाई आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो जय माता दी करके लगा दो। तो वही है, डोंट फॉलो द सीक्वेंस, ठीक है। 1 2 3 4 हमें नहीं जाना है, हमें कैसे करना है, सबसे पहले वो क्वेश्चंस करना है जो देखते ही हम लोगों को आ गए, उसके बाद में हमें उन क्वेश्चंस पर आना है जिनमें हमें लग रहा है कि हाँ भाई मैं सॉल्व करूं, अगर मैं थोड़ा सा इसको टाइम दे दूं तो ये क्वेश्चन मैं कर सकता हूं, मैं कर सकती हूँ इस क्वेश्चन को, देन वो क्वेश्चन सॉल्व करो। एंड एट दी लास्ट हमें उन क्वेश्चंस पर आना है जो क्वेश्चंस हमें नहीं आते और उन पे हमें लग रहा है ठीक है थोड़ा और सोच ले, सोचा जा सकता है इन टॉपिक्स के बारे में, इन चीज़ों के बारे में, कहीं ना कहीं से याद आ जाए, और नहीं आए तो ठीक है जय माता दी करके लगा दो, ठीक है फाइन। सेकेंड है एलिमिनेशन टेक्निक। देखिए आपको चीज़ों को एलिमिनेट करना आना चाहिए। हमारे पास में ऑप्शन आते हैं ए बी सी डी, ठीक है। आपको लग रहा है कि भाई सी तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता मान लो, ठीक है, तो आप सी को सबसे पहले हटाओ कि भाई इसको हटा दो। अब आपके पास में चूज करने के लिए सिर्फ 3 ही बचे, ए बी डी। अब आप इनमें से चूज करोगे तो एलिमिनेशन टेक्निक आपको आनी चाहिए कि सबसे पहले आपको ये देखो कि भाई कौन सा ऑड वन आउट है, कि ये तो हटा दो, ये तो हो ही नहीं सकता इसका आंसर, उसको सबसे पहले साइड में रखो कि ताकि भाई अभी तक हम च-, अभी तक हम लोग 4 पर फोकस कर रहे थे, अब सिर्फ 3 पर फोकस करेंगे। तो इस तरह से आपको चीज़ों को हटा, हटाना, चीज़ों को एलिमिनेट करना आना चाहिए। तो इसके अंदर हम एक चीज़ और देख सकते हैं, सपोज आपके पास में है option A B C D, ठीक है, 4 ऑप्शंस आपके पास में है।
अब आपको मान लो लग रहा है कि ऑप्शन डी जो है वो आपको एलिमिनेट कर देना चाहिए, ऑप्शन डी तो हो ही नहीं सकता इसका आंसर, बिल्कुल ऑड वन आउट है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोल दिया, एक साइड मैंने लिख दिया एक ऑप्शन बनाना, एक साइड मैंने लिख दिया ग्रेप्स, इधर मैंने लिख दिया ऑरेंज, एक मैंने लिख दिया बॉल। ठीक है भाई, बॉल बॉल हमारा आंसर ही नहीं हो सकता, ऑड वन आउट है, इसको हटा दो सबसे पहले। अब हमारे पास में तीन ऑप्शंस बचे। तो देखिए 90 टू 95% रिसर्च के हिसाब से कभी भी ए और डी, रिसर्च के हिसाब से बता रही हूँ मैं, ज़रूरी नहीं है हमेशा ऐसा हो, 90 टू 95% केसेस में ए और डी यूजुअली आंसर्स नहीं होते, आंसर हमेशा बी और सी के बीच में होता है। ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं है हमेशा हो, बट 90 टू 95% केसेस के हिसाब से, और रिसर्च ये कहती है कि ए और बी ज़्यादातर हमारे आंसर्स नहीं होते, आंसर हमारा बी या सी में से आता है। तो दो आपने एलिमिनेट कर दिए जब बिल्कुल ही नहीं आ रहा, ये हम लोग थर्ड स्टेज की बात करें जब बिल्कुल ही हमें समझ में नहीं आ रहा है। अब हमारे पास में बचे ग्रेप्स और ऑरेंज। अब इसमें थोड़ा सा दिमाग लगा दो, इसमें नहीं दिमाग लगा पा रहे, ठीक है फाइन, जय माता दी कर दो, जैसे तुम्हें लगाना है वैसे लगा दो। ठीक है, एक चीज़ और होती है बच्चों, अगर क्वेश्चन के अंदर आपका all of the above option available है, ठीक है, या फिर आपके पास में नन ऑफ द अबव है, ठीक है, तो मोस्टली रिसर्च ये कहती है कि ज़्यादातर answer all of the above, अगर ऑल ऑफ द अबव या फिर none of the above available है तो वो ही उस क्वेश्चन का आंसर होगा, उसे टिक लगा देना। ये सब आप उस स्टेज में करोगे जब आपको क्वेश्चन नहीं पता। स्टेज वन में आपने टिक लगा दिए, स्टेज टू में लगा दिए, स्टेज थ्री में जब आपके पास में टाइम नहीं बचा है किस तरह से सॉल्व करें, उस टाइम आपको ये ट्रिक्स और टैक्टिक्स यूज़ करने हैं। थर्ड हम लोग आते हैं भाई कॉन्सेप्ट एंड एमसीक्यू, सबसे मेन बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात। देखिए अब आप लोग सोच रहे होंगे कि एमसीक्यू पेपर आएगा, बाजार जाते हैं, बाजार से एक बुक उठा के ले आते हैं, उस बुक के अंदर हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन आएंगे, वो सारे क्वेश्चंस पढ़ डालेंगे, एग्जाम में चालीस क्वेश्चन आएंगे, चालीस क्वेश्चन क्या पता उसमें से लग जाए। ये गलती बिल्कुल भी मत करना कि सिर्फ बाजार से कोई एमसीक्यू की बुक लाए, उसमें से उठा के हम लोगों ने प्रिपेयर कर लिया। सबसे मेन है कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए मान लो हो सकता है जैसा आपने क्वेश्चन एमसीक्यू की उस बुक में से बाहर से जो बुक लाए उसमें से पढ़ा हो और वैसा क्वेश्चन आ भी जाए आपके एग्जाम में, बट लैंग्वेज चेंज होगी, समझ नहीं पाओगे। और कोई गारंटी नहीं है जो 2000 क्वेश्चंस आप लोगों ने प्रिपेयर करे हैं उस बाहर से कोई बुक लाके उसी में से आपका क्वेश्चन CBSE आपको दे दे। CBSE इतना इजी पेपर सेट नहीं करता, वो बहुत घुमा फिरा के देता है, इस तरह से बुक्स में से पेपर उठा के नहीं देता। तो सबसे मेन बात है कि आपका कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर करना है, चैप्टर आपको अच्छे से समझना है कि चैप्टर क्या कहना चाह रहा है, your concept should be very much clear. अब देखिए सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करना भी इनफ नहीं है, साथ में एमसीक्यू की प्रैक्टिस होती रहनी चाहिए, क्योंकि अगर क्वेश्चंस आपने 10-15 क्वेश्चन साथ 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 आप देखते जा रहे हो, हर टॉपिक के साथ देखते जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं कोई क्वेश्चन तो लग सकता है।
और कहीं ना कहीं चीज़ें आपके दिमाग में रहती हैं, हाँ भाई ये वाला क्वेश्चन हम लोगों ने उस टाइम देखा था, तो एग्जाम में हम लोग उसको जल्दी से कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना भी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ में एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अपने कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग रखो, ये मत सोचना कि ठीक है बाजार से कोई बुक लाए, एमसीक्यूज पढ़े, हो गया हमारा काम, बिल्कुल नहीं होगा, कोई गारंटी नहीं है। अपना कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग रखो, साइड जो छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं उनके नोट्स बनाओ, आराम से पेपर हो जाएगा, बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। तो अब जो नेक्स्ट वीडियोस हम लोग बनाएंगे वो हम लोग एंटायरली टर्म वन को ध्यान में रख के बनाएंगे। टर्म टू से रिलेटेड कोई चैप्टर अभी हम नहीं डिस्कस करेंगे, अभी हम लोग सिर्फ टर्म वन पर फोकस करेंगे।
तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग मनी एंड बैंकिंग स्टार्ट करेंगे।
और अब जो हम लोग वीडियोस बनाएंगे उसके अंदर हम लोग टर्म वन का पैटर्न ध्यान में रखेंगे कि हर वीडियो के अंदर स्टार्टिंग में पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझाया जाएगा और at the end at the end of every video उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ दस पंद्रह एमसीक्यूज हम लोग साथ साथ सॉल्व करेंगे। तो इससे क्या है, आपका कॉन्सेप्ट भी सॉल्व होगा और साथ साथ एमसीक्यूज पर भी आप बेटर वे में फोकस कर पाओगे। ठीक है, सो बिल्कुल पेन नहीं लेना, बहुत आराम से स्ट्रेटेजी बना के पढ़ना है। तीन महीने बहुत सफिशिएंट टाइम होता है पढ़ने के लिए। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ में शेयर करते रहो। देखो जितना आप लोग शेयर करोगे उतना अच्छा कंटेंट हम लोग आपको प्रोवाइड कर पाएंगे, उतने अच्छे वीडियोस हम लोग डिलीवर कर पाएंगे, तो एक मोटिवेशन मिलती रहनी चाहिए। तो प्लीज़ शेयर करो जितना कर सकते हो। So thank you for now, bye.